हेलो दोस्तों, नमस्कार। SMKC चैनल में मैं आप सभी लोगों का दिल से बहुत बहुत स्वागत करता हूं। दोस्तों, इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले आपका ही एक रिक्वेस्ट किया हुआ सवाल, सर MRF का शेयर तो आप लोगों ने देखा ही होगा, क्या गजब का शेयर है। आज भी लगभग 58 टू 60,000 के करीब चलने वाला स्टॉक है। ऑटो सेक्टर में दिक्कत है, इसके लिए MRF में भी हम लोग को दिक्कतें देखने को मिलती है क्योंकि ऑटो सेक्टर से ही जुड़ा हुआ स्टॉक है। सो, ऐसा कौन सा स्टॉक है जो कि आगे जाके MRF बन सकता है? सो, ये पर्सनली एक स्टॉक मैं आप लोगों को बताऊंगा जो मेरे पोर्टफोलियो में है। मैं हमेशा इस पोर्टफोलियो में इस स्टॉक को रहना रखना पसंद करता हूं एंड बार-बार उसमें मैं जितना हो सके जब भी वो नीचे आती है एक दो एक दो क्वांटिटी खरीदने की कोशिश ज़रूर करता हूँ। सो, मैं ज़रूर कह सकता हूँ कि MRF जितना ही उस स्टॉक में दम है एंड अगर MRF तक अगर जाना है, MRF तक जाना है मतलब प्राइस के हिसाब से हम लोग बात कर रहे हैं, तो ये शेयर में दम ज़रूर मुझे नज़र आता है। वापस कहना चाहूँगा दोस्तों, फंडामेंटली सारे पैरामीटर्स आप लोगों ने देखने चाहिए, उसके बाद डिसाइड करना चाहिए कि आपको ये स्टॉक पसंद है भी या नहीं। तो चलिए दोस्तों फटाफट इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं, बट उससे पहले जरूर कहना चाहूँगा इस चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन को हिट कर लेना, सो ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियो देखने के लिए मिल जाएंगे। दोस्तों FREE STOCK MARKET CLASSES इस चैनल पे भी एक ज़बरदस्त वीडियो यहाँ पे आ चुका है, आप देख सकते हैं 33,000 लोगों ने वीडियो देख लिया है कि Stock Market में अगर आपको ज़बरदस्त रिटर्न कमाने तो कैसे कमाया जाए। तो लिंक ऊपर आई बटन पे, नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में ज़रूर इस वीडियो को चेकआउट करना। एंड दोस्तों नोटिफिकेशन के इशू के कारण मैं बताना चाहूँगा आज सैटरडे, इसीलिए ज़्यादा वीडियोज़ मैंने आपके लर्निंग के लिए बनाए, चार वीडियोस बनाए। यस दोस्तों, DMART के क्वार्टर टू के नंबर्स, HDFC के क्वार्टर टू के नंबर्स, इन्वेस्टर को यहाँ पे फंसाने के लिए Operator ने एक जाल बिछाया, एक ऐसा वीडियो है, एंड कुछ ऐसे स्टॉक है जो कि आप लोगों ने कसम खानी चाहिए कि नहीं बेचना चाहिए। सो इन चारों वीडियो की लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी, ज़रूर देख लेना। जैसे मैंने कहा नोटिफिकेशन के इशू के कारण आप तक ये वीडियो नहीं पहुंच पाए हैं, सो खुद, खुद को अपडेट रखने के लिए इन वीडियोस को ज़रूर रेफर करना, वरना आप लोग यहाँ पे अपडेट आपका छूट सकता है। सो दोस्तों अभी हम लोग आ चुके हैं बिल्कुल हमारे नॉर्मल स्क्रीन के ऊपर एंड जैसे मैंने कहा कि MRF का स्टॉक बहुत ही गजब का स्टॉक है, तो इसके चलते हुए कोई इसको बीट कर पाएगा तो वो भी उतना ही दमदार स्टॉक होना चाहिए। मैं प्राइसिंग के हिसाब से बात कर रहा हूँ, अगर आप ये एक्सपेक्ट कर रहे हो एक रुपये का स्टॉक रहेगा, दस रुपये का रहेगा, राइट, तो ये बचकानी बातें हैं, ऐसी चीज़ें यहाँ पे नहीं होती है दोस्तों, जो कि यूजुअली रिटेल इन्वेस्टर को ऐसी चीज़ें बताई जाती है। सो, अगर हम लोग MRF की बात करें तो जैसे आप लोगों को मैंने बताया 58,000 का बहुत ही महंगा शेयर, मतलब हम लोग कह सकते हैं कि रिटेल इन्वेस्टर हमेशा इससे दूर रहते हैं, बड़े प्लेयर्स का स्टॉक है ऐसा बोल सकते हैं। मैक्सिमम चार्ट पैटर्न अगर हम लोग यहाँ पे क्लिक करेंगे तो वो भी आप लोग देख सकते हैं कि क्या गजब की तेज़ी हम लोग को इस स्टॉक में देखने को अभी भी यहाँ पे मिल रही है। सो लॉन्ग टर्म के लिए ये स्टॉक ज़बरदस्त हम लोग को देखने को मिल रहा है। बट जैसे मैंने आप लोगों को कहा कि इसके चलते भी अगर आपको ऐसा ही कोई स्टॉक खरीदना है तो वही स्टॉक अभी मैं आपको बताने वाला हूँ। तो उसके पहले यहाँ पे हम लोग कुछ इसके पैरामीटर्स देखेंगे।
सो दोस्तों, सबसे पहले अगर आप लोग देखोगे तो प्रमोटर की होल्डिंग की हम लोग बात करेंगे, क्योंकि कंपनी के बारे में आप लोगों को जानना चाहिए। बाकी रिटेल इन्वेस्टर की तरह बिहेव मत करना जो कभी आप लाइफ में एक्शन नहीं लेते। आप सभी लोगों को पता है वो फटाफट वीडियो आगे करेंगे, सिर्फ नाम देखेंगे एंड उनके लिए वीडियो क्लोज हो जाएगा। सो ऐसे लोगों में कभी इंप्रूवमेंट नहीं होती है। मैं बहुत सारे स्टूडेंट्स को पढ़ा पढ़ा चुका हूँ तो मुझे पता है। तो इसलिए कहना चाहूँगा दोस्तों, एक कंपनीज को पहले आप लोगों ने भापना चाहिए। सबसे पहले प्रमोटर की होल्डिंग ये आपके लिए इंपॉर्टेंट रहनी चाहिए, क्योंकि आप अपना इतना बड़ा इन्वेस्टमेंट या फिर अगर आप करने की सोच रहे हो, पैसा डालने की सोच रहे हो, तो आप लोगों ने ये सारी चीज़ें चेक करना इंपॉर्टेंट है। सो 62% के आसपास की होल्डिंग प्रमोटर की एंड वो कांस्टेंट है। यहाँ पे प्रमोटर अपनी हिस्सेदारी बार बार चेंज नहीं कर रहे हैं। उसी के साथ साथ प्लेज कितने हैं तो एक भी शेयर गिरवी नहीं रखा है। फॉरेन इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर की बात करें तो वो भी आप देख सकते हैं लगभग 11 से 12 परसेंट देखने को मिल रही है, थोड़ी कम हम लोगों को होती हुई देखने को मिल रही है, वो उनके हिसाब से एडजस्टमेंट कर रहे हैं। डीआईएस की बात करें तो वो अपना हिस्सेदारी यहाँ पे इस कंपनी में बढ़ा रहे हैं। सो डीआईएस की बात करें तो कौन-कौन यहाँ पे हिस्सेदारी बढ़ा रहे हैं। सो फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस उन्होंने हिस्सेदारी यहाँ पे कम की है। इंश्योरेंस कंपनी ने इस यहाँ पे हिस्सेदारी बढ़ा दी है। म्यूचुअल फंड ने भी अपनी हिस्सेदारी यहाँ पे बढ़ा दी है। अदर डीआईएस ने भी अपनी हिस्सेदारी यहाँ पे बढ़ा दी है। एंड अदर कैटेगरीज जहाँ पे रिटेल इन्वेस्टर भी देखने को मिलते हैं उन्होंने भी अपनी हिस्सेदारी यहाँ पे बढ़ा ली है। So overall share holding pattern बहुत ही स्ट्रॉन्ग यहाँ पे नजर आ रहा है, जो कि आप लोगों ने जरूर कंसिडर करना चाहिए। सो दोस्तों, बोनस की बात करें तो आप लोग देख सकते हैं बोनस में कंपनी ने तीन बार यहाँ पे बोनस दिया। हालांकि पुराना बोनस है बट तीन बार बोनस देने के बावजूद ये स्टॉक हम लोग को इतना महंगा देखने को मिल रहा है। सो आप लोग अंदाज़ा लगा सकते हो कि अगर ये बोनस नहीं होता तो डेफिनेटली ये स्टॉक हम लोग को MRF या फिर उसके ऊपर भी अप्रॉक्सीमेटली उसी के करीब भी देखने को यहाँ पे ज़रूर मिलता। सो ये भी चीज़ आप लोगों ने ज़रूर यहाँ पे नोट डाउन करनी चाहिए। दोस्तों, कंपनी के डिविडेंड की बात करें तो परसेंटेज में डिविडेंड देख सकते हो। इस वक्त कंपनी ने 2020 में एक ही डिविडेंड यहाँ पे दिया है, बट अगर हम लोग बात करें 2019 की तो बहुत ही गौर से देख लेना दोस्तों, 19 में one two three four, yes, चार बार कंपनी ने यहाँ पे डिविडेंड दिया है, जो कि बहुत ही सॉलिड है। अ, ये डिविडेंड अमाउंट नहीं, ये डिविडेंड का परसेंट है, ये आपको पता होना चाहिए। आप देख सकते हो ऊपर यहाँ पे डिविडेंड परसेंट लिखा है। स्टिल ये डिविडेंड का अमाउंट भी कितना है वो भी मैं आपको बता दूंगा, बट ये चीज़ें मैं क्यों दिखा रहा हूँ आप लोगों को, आप अंदाज़ा लगा सकते हो कि कंपनी में कितना ज़बरदस्त दम एंड पोटेंशियल हम लोग को देखने को मिल रहा है। सो, जो लोग यहाँ पे डिविडेंड के लिए इंतजार कर रहे थे 2020 में 61 रुपये का डिविडेंड एक बार हो चुका है और 2019 में देख लेना 25 प्लस 23 प्लस 23 प्लस स्पेशल डिविडेंड 180 का एंड प्लस 55, जोड़ के देख लेना कि डिविडेंड कितना मिल रहा है। 55, 23, 180, 23, 25, ये 2019 का डेटा है। 2020 में भी कंपनी ने 61 का डिविडेंड दे दिया है। सो क्या डिविडेंड बांटने वाली कंपनी है, देख लेना, ज़बरदस्त कंपनी है। सो ये भी एक प्लस पॉइंट है जो कि आप लोगों ने यहाँ पे देखना चाहिए। इसलिए मैं बोलता हूँ कि वीडियो को ये चीज़ों को पहले कंसिडर करना, सिर्फ नाम जान के कुछ नहीं होता है दोस्तों, ये टाइम पास करने की चीज़ें छोड़ दो।
सो दोस्तों, अभी हम लोग आ चुके हैं कंपनी के बैलेंस शीट के ऊपर। कंपनी के ऊपर अनसिक्योर्ड लोन एक भी नहीं है। सिक्योर्ड लोन की बात करें तो यस, कंपनी में सिक्योर्ड लोन है जो कि हम लोगों को देखने को मिल रहा है। कितना है टोटल डेप्ट, लगभग इस वक्त की बात करें तो 53 करोड़ का डेप्ट कंपनी के ऊपर हम लोग को देखने को मिल रहा है। बट कंपनी के साइज़ के हिसाब से, बिजनेस मॉडल के हिसाब से ये लोन मुझे ठीक ठाक ही लगता है, इतना कोई प्रेशर वाला लोन नहीं है। रिजर्व्स की बात करें तो वो भी आप लोग देख सकते हैं, कंपनी के पास लगभग 1800 करोड़ के आसपास के रिजर्व्स देखने को मिल रहे हैं। एंड अगर कैश एंड कैश बैलेंस की बात करें तो वो भी आपको दिखाना चाहूँगा। आप देख सकते हैं यहाँ पे लगभग कंपनी के पास 1300 करोड़ का कैश यहाँ पे हम लोग को देखने को मिल रहा है। सो ओवरऑल बैलेंस शीट भी बिल्कुल ठीक ठाक नजर आ रही है, जो कि हम लोग कह सकते हैं इस कंपनी से रिलेटेड स्टडी करते वक्त ये सारी चीज़ों को आप लोगों ने क्लोजली मॉनिटर करना चाहिए। सो दोस्तों, फाइनली हम लोग आ चुके हैं ये सारे पैरामीटर्स देखने के बाद कंपनी के चार्ट पैटर्न के ऊपर आप देख सकते हैं। पाँच दिन का चार्ट दिखाना चाहूँगा, डाउन है। एक महीने का भी ठीक ठाक है। छः महीने की बात करें यहाँ पे तो वो भी हम लोग को प्रॉफिट बुकिंग देखने को मिल रही है। एक साल की बात करें तो जितना हम लोग लंबा जाएंगे प्रॉफिट देखने को मिल रहा है आप लोगों को। पाँच साल की बात करें तो पाँच साल में तो बहुत ही ज़बरदस्त प्रॉफिट है। एंड अगर मैक्सिमम की बात करें तो वो भी आप लोग देख सकते हैं कि किस रफ्तार से ये कंपनी हम लोग को भागते हुए देखने को मिल रही है। दोस्तों ये पैरामीटर देख लेना, पाँच साल पहले ये कंपनी आप लोगों को देखने को मिल रही थी लगभग पाँच हज़ार रुपये के आसपास। मैं पाँच साल पहले की बात कर रहा हूँ, पाँच हज़ार रुपये के आसपास 2016 की बात कर रहा हूँ। एंड आज के दिन की बात करें, सब कुछ कट करने के बाद ये कंपनी चल रही है पंद्रह हज़ार चार सौ साठ रुपये पे। यस दोस्तों, आप देख सकते हैं पंद्रह हज़ार चार सौ साठ। एंड ये मैं कौन से स्टॉक की बात कर रहा हूँ दोस्तों, मैं बात कर रहा हूँ एफ एम सी जी का किंग नेस्ले इंडिया की। यस दोस्तों, नेस्ले इंडिया ये भी ज़बरदस्त कंपनी है। हालांकि बहुत सारे लोगों को जैसे मैंने कहा कि 58,000 तक यहाँ पे पहुँचना है तो उनको चाहिए 58 रुपीज़ वाला स्टॉक। सो ये बोलते हैं ना, छोटी मेंटालिटी है कि इससे पहले भी मैं आप लोगों को बता चुका हूँ कि अगर आपको BMW के फीचर वाली गाड़ी चाहिए तो उसके लिए आप लोगों को उतना पैसा देना पड़ता है। आप लोग खरीदोगे कोई तीन चार लाख रुपए की गाड़ी, एंड अगर आपको स्पेसिफिकेशन चाहिए पचास साठ सत्तर लाख वाली गाड़ी की तो मुश्किल है, नहीं मिलेगा। तो यही है दोस्तों, अगर आपको पे करना पड़ेगा, अगर उस लेवल तक आपको जाना है तो वही एक परफेक्ट स्टॉक है जो कि मैंने आपके सामने यहाँ पे रखा है। एंड मैक्सिमम चार्ट पैटर्न भी आप देख सकते हो, 2010 से हम लोगों को ये शुरुआत होती हुई देखने को मिल रही है। सो 10 साल में ये कंपनी ने अच्छा खासा 2000 से 15000 की जंप यहाँ पे कर ली है। उसी के साथ साथ एडवांटेज वाली बात है दोस्तों, एफएमसीजी, ये एफएमसीजी सेक्टर से जुड़ा हुआ है, मतलब during the lockdown also company अच्छा परफॉर्मेंस ही दे रही थी, तो ये एक एडवांटेज वाली बात है। और एक एडवांटेज वाली बात, इनका मैनेजमेंट, जिसको एक्सपीरियंस मैनेजमेंट बोला जाता है। एक्सपीरियंस मतलब जिन्होंने मैगी का केस हैंडल किया। आप सभी लोगों को पता है मैगी का जब केस हुआ था, ऑलमोस्ट कंपनी ऐसा लगा था कि ख़त्म हो गई, क्योंकि मैक्सिमम रेवेन्यू मैगी से ही इनको मिलता है। सो इतना ज़बरदस्त डिस्ट्रॉय होने के बावजूद कंपनी ने सब कुछ डिस्ट मतलब वापस शुरुआत की ज़ीरो से, वापस सब कुछ चीज़ों को नॉर्मलाइज किया, ब्रांडिंग की एंड कंपनी को वापस खड़ा किया। एंड निफ्टी 50 में भी, यस दोस्तों आपको बताना चाहूँगा, ये निफ्टी 50 वाला स्टॉक है। इंडिया बुल्स हाउसिंग फाइनेंस को रिप्लेस करके इन्होंने।
निफ्टी फिफ्टी में यहाँ पे जगह बना ली है। तो आप सोच सकते हो दोस्तों क्या गजब का ये स्टॉक है। सो, ज़रूर आप चाहो तो इसके बारे में विचार कर सकते हो। सर इतना महंगा स्टॉक है तो यही कहना चाहूँगा दोस्तों, महंगा तो है बट वैल्यू भी है, इतना तो मुझे यहाँ पे ज़रूर नज़र आती है। सो जो लोग यहाँ पे लॉन्ग टर्म के इन्वेस्टर है तो ज़रूर इस कंपनी के बारे में सोच सकते हो। मैं वापस कहना चाहूँगा ये कोई मेरे रिकमेंडेशन नहीं रहते, मैं सिर्फ आपको यहाँ पे समझाने की कोशिश करता हूँ। ये सारे पैरामीटर देखने के बाद हम लोग कह सकते हैं इस स्टॉक में MRF जितना दम रखने का मतलब हम कह सकते हैं उतने हायर लेवल पे जाने की कोशिश ये स्टॉक ज़रूर कर सकता है। एंड जैसे दोस्तों मैंने आप लोगों को कहा कि तीन बार इस कंपनी ने ऑलरेडी बोनस दे दिया है, तीन बार लगभग, मतलब अगर ये बोनस नहीं होते तो शायद से आप सभी लोगों को पता है तीन बार बोनस मतलब ये कंपनी का शेयर हम लोग को लगभग तीस, चालीस या फिर सत्तर अस्सी हज़ार तक देखने को मिलता। ये बोनस नहीं है, इसीलिए हम लोगों को ये कंपनी यहाँ पे इस लेवल पे देखने को यहाँ पे मिल रही है। उसके बाद आप लोग देख सकते हैं मैनेजमेंट ने कोई यहाँ पे बोनस नहीं दिया है। दो हज़ार साल की अगर हम लोग बात करें उससे लेकर दो हज़ार बीस तक कोई भी बोनस यहाँ पे नहीं दिया है। तो बहुत सारे लोग पूछेंगे क्या कभी भी बोनस दे सकती है? बीस साल तक हो चुके हैं तो ऑलमोस्ट यहाँ पे बोनस नहीं मिला है, तो पॉसिबिलिटी तो यहाँ पे फिलहाल कम ही लग रही है, बट होने के लिए कुछ भी हो सकता है। एंड अगर ये बोनस लाते तो डेफिनेटली इन्हीं को सबसे ज़्यादा फायदा उसका मिल सकता है। सो आय आशा करता हूँ दोस्तों जो आप लोगों को रिक्वायरमेंट थी उसके हिसाब से मैंने आपके सामने यहाँ पे स्टॉक रख दिया है। देखा जाए तो मार्केट कैपिटलाइजेशन के हिसाब से भी ये कंपनी बहुत बड़ी है एंड परफॉर्मेंस वाइज भी ये कंपनी बहुत ही शानदार है। एंड वैसे भी अगर देखा जाए तो आप लोग भी इसके प्रोडक्ट कभी ना कभी यूज़ करते, शायद से आप लोगों ने नेस्ले का किटकैट खाया होगा, नेस्ले की मैगी तो बहुत लोगों ने खाई होगी, या फिर नेस्ले का मिल्क प्रोडक्ट भी मिलते हैं, मिल्क पाउडर भी मिलते हैं, डायरेक्ट मिल्क भी अवेलेबल रहता है, नेस्ले के चॉकलेट्स भी अवेलेबल रहते हैं, बहुत सारे प्रोडक्ट्स इनके अवेलेबल रहते हैं एंड क्वालिटी भी मुझे नज़र ज़रूर आती है। नेस्कैफे तो आप लोगों ने ज़रूर सुना होगा, एटलीस्ट वो तो आप लोगों ने कंज्यूम कभी ना कभी किया होगा। सो ये सारे प्रोडक्ट ऐसे हैं जो कि आप लोग खुद टेस्ट करके अगर आपको वो अच्छे लगते हैं तो आप एक फंडामेंटल एनालिसिस भी इस कंपनी के प्रोडक्ट की ओर कर सकते हो। अगर देखा जाए तो मुझे इनके प्रोडक्ट्स बहुत ही पसंद है एंड इसलिए मैं बार बार इनके प्रोडक्ट्स वापस कंज्यूम करना यहाँ पे पसंद करता हूँ एंड इसी के चलते ये कंपनी भी आगे अच्छा परफॉर्मेंस दे सकती है, इतना ही भरोसा मुझे यहाँ पे लगता है। बट वापस कहना चाहूँगा दोस्तों कि आपने भी अपनी खुद की स्टडी ज़रूर करनी चाहिए एंड उसके बाद ही यहाँ पे डिसीजन लेना चाहिए। सो आई आशा करता हूँ दोस्तों आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करना, दूसरों के साथ शेयर करना, तो उनको भी ये सारी बातें पता चल जाएगी। So that's it, thank you very much दोस्तों, we will be meeting our next video. तब तक के लिए बाय बाय।